Hello everyone and welcome to my YouTube channel. आइए देखते हैं आज Nifty और Bank nifty ने किस तरह से कामकाज किया था और कल के दिन हमारा क्या trade setup होना चाहिए Nifty और Bank nifty में। आज देख सकते हैं आप दोस्तों, बहुत ही टिपिकल एक्सपायरी का दिन रहा है आज मार्केट में, क्योंकि सबसे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि जो Trade levels मैंने मार्क करके रखे थे, आप देख सकते हैं किस तरह से इस लेवल्स का कैंडल ने रिस्पेक्ट किया है। तो कल के वीडियो में मैंने आपको ये समझाया था कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो वेट कीजिएगा इधर 18340 का ब्रेक करने का या करीबन 330 का, उसके ऊपर ही आप लॉन्ग जाएंगे। बट आप देख सकते हैं कैंडल ने यहाँ पे रिजेक्शन दिया था और कल ये भी मैंने कहा था कि मार्केट अगर 18300 के नीचे रहती है तो मार्केट नेगेटिव है। तो सुबह हमें मार्केट ने ये इंडिकेशन दे दिया था कि इस लेवल को अपना रेजिस्टेंस बना रहा है, तो यहाँ से एक Trade मिल सकता था। बट मैंने ये क्लियरली कहा था कि जब तक कल का लो, प्रीवियस डे लो नहीं ब्रेक करता, एक अच्छी सी सेलिंग पोजीशन नहीं बनेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से लो ब्रेक करने के बाद भी कैंडल स्ट्रगल कर रहा था। क्यों? क्योंकि मैंने आपको ये भी समझाया था कि 257, 238 और 220 ये तीन लेवल अगर ब्रीच नहीं होते तो यहाँ कहीं से भी एक बाउंस बैक हमें मिल सकता है मार्केट में। तो आपने देखा ये लेवल को किस तरह से उसने रिस्पेक्ट किया है और यहाँ से हमें एक अच्छा सा बाउंस बैक मिला है in the second half of the trading session. तो आप ये समझिए कि किस तरह से आपको लेवल्स को Trade करना है। तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा सेल मिला था सुबह को Nifty में, इस वाली कैंडल पे भी आपको छोटा सा शॉर्ट मिला था और ये वाला कैंडल जब यहाँ से ऊपर जा रहा है और प्रीवियस डे लो को ब्रेक करके, तो आपका ये टारगेट भी बन सकता था यहाँ पे। क्योंकि मैंने आपको हमेशा कहा है और कल भी ये कहा था कि अगर मार्केट 220 या 180 को नहीं तोड़ेगा तो वापस ऊपर 18300 तक जाएगा। तो आपने यहाँ पे देखा एग्जैक्टली 238 से जब मार्केट ने ये पॉइंट से रिवर्स किया तो वापस 300 तक चला गया, 300 पे रिजेक्ट करके वापस नीचे की ओर आ गया 220 तक। 220 के इसमें रेंज में रहता गया 257 तक, बट जब एक ब्रेकआउट मिला उसे तो वापस 300 और 340 तक पहुँच गया Nifty. तो ये पूरा दिन का आज हमारे पास आप कह सकते हैं टिपिकल एक्सपायरी का एक सिनेरियो था, क्योंकि हाई ब्रेक हुआ, बट ये जो रेंज था ये टिपिकल नो ट्रेडिंग जोन था, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि 18340 के ऊपर ही Nifty को लॉन्ग कीजिएगा और 300 के नीचे ही शॉर्ट कीजिएगा। तो ये बीच का लेवल बेसिकली आपका नो ट्रेडिंग जोन माना जाता है। Bank nifty में आज क्या हुआ था, आइए पहले वो भी देख लेते हैं। अब Bank nifty ने भी एक फ्लैट ओपनिंग थी और यहाँ पे मैंने आपको कल के दिन बताया था कि अगर मार्केट करीबन 43,830 और 43,730 ये दो रेंज के इधर साइड जाता है तो आपको उस हिसाब से Trade लेना है, उसके ऊपर लॉन्ग और उसके नीचे शॉर्ट। बट मैंने ये भी कहा था लॉन्ग के लिए वेट कीजिएगा 43,900 का, 43,900 के ऊपर ही आपको लॉन्ग करना है। तो वो आज का सिनेरियो उसमें था ही नहीं। मार्केट खुलते ही, कैंडल्स खुलते ही नीचे आने लगी। मैंने आपको ये भी कहा था कि 43,441 या फिर उसके नीचे का भी मैंने आपको लेवल बताया था कि 43,296 या 158 कहाँ से भी मार्केट एक रिवर्स ले सकता है। तो यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, 43,441 आप देख सकते हैं यहाँ से मार्केट ने एक अपसाइड रिवर्सल दिया। मैंने आपको कहा था कि अगर मार्केट 43,730 के नीचे रहता है तो आपका ये सारे टारगेट्स बन के आते हैं 685, 561, 441, 296 और 43,158। तो आप देख सकते हैं यहाँ से आपको कितनी सारी ट्रेड्स मिली। अब यहाँ से अगर कैंडल ऊपर की तरफ जा रही है तो आप अगर कॉल के पोजीशन में बैठते भी हैं तो आपको उसकी ऊपर का जो सपोर्ट है वो रेजिस्टेंस बन जाता है, तो आपको वो भी एक Trade माना जाता है यहाँ पे। तो ये वाला भी Trade आपको मानना पड़ेगा, ये वाला भी मानना पड़ेगा, ये स्कैल्पिंग है बेसिकली। बट यहाँ से कैंडल जब नीचे नहीं आती है और ऊपर की तरफ जाती है, बट आप देख सकते हैं Bank nifty ने आज का हाई बहुत ही लेट ब्रेक किया, बट ब्रेक करने के बाद वो वहाँ पे एक कंसोलिडेशन जोन में चला गया और मार्केट क्लोज हो गया। तो Bank nifty में you can say काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड ट्रेड्स थे, बट बहुत ही कंफ्यूजन सीन था कि किस तरह डायरेक्शन एक मार्केट लेगा। बट आज के दिन में भी मार्केट ने डायरेक्शन नहीं लिया, जितना नीचे गया उतना ही वापस रिकवर कर लिया Nifty और Bank nifty में दोनों में। तो आइए देखते हैं कल के दिन हमें क्या देखना चाहिए Bank nifty और Nifty में। तो पहले शुरुआत करते हैं Bank nifty से। Bank nifty में कल के दिन हमें किस तरह से Trade लेना है, तो सबसे पहले ये आपको लेवल मार्क करना पड़ेगा जो फर्स्टली आता है 43,685, सेकंड लेवल है 43,561। अब इस दो लेवल के बीच में कहाँ पे भी कैंडल आता है तो बेसिकली आपका नो Trade जोन हो जाता है। ओके, आपको अगर लॉन्ग जाना है तो 43,685 के ऊपर ही लॉन्ग जाना है। तो फर्स्ट सिनेरियो, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, वेट कीजिएगा कैंडल्स को सस्टेन करने के लिए 43,685 का। 43,685 के ऊपर जब कैंडल निकलता है खुलते ही, तो आपको 43,800, 858 और 914 ये तीन लेवल आपको टारगेट के रूप में देखने को मिल सकते हैं। बट यहाँ कहीं से भी मार्केट एक रिजेक्शन लेके वापस नीचे आ सकता है। अगर 43,914 को ब्रेक करता है तो ऊपर 44,000 और 44,085 पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बैठा है। अगर इसको भी मार्केट निकाल देता है तो मेरे हिसाब से आपको वेट करना चाहिए 44,152 का। जब ये लेवल ब्रेक होगा तो ही Bank nifty ऊपर की तरफ जाएगा। और ऊपर की तरफ भी हमारे पास कौन से लेवल्स है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने कल के वीडियो में भी दिखाया था 264, 409 और ऊपर 500 तक के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर फ्लैट ओपन होके Bank nifty नीचे की ओर जाता है तो आपको किस तरह से Trade लेना है। मेरे हिसाब से फर्स्ट कंडीशन ये है कि अगर फ्लैट ओपन होता है और 561 के नीचे कैंडल सस्टेन होता है तो आपको वेट करना है आज का लो का ब्रेक होने का। आज का लो करीबन 43,400 का है। 43,400 के बाद ही आप शॉर्ट सेल करेंगे या सेल करेंगे Nifty, Bank nifty में, और उसके बाद आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा 43,296, उसके बाद 158 और फिर सीधा आपको 43,000 साइकोलॉजिकल फिगर का टारगेट भी मिल सकता है। बट आज की तरह मैं ये भी कह रहा हूँ कि 158 या 296 कहीं से भी मार्केट एक रिवर्सल ले सकता है। तो अगर मार्केट ने 158 या 296 का लेवल नीचे की ओर ब्रेक नहीं कर पाया तो वापस वो 43,561 के करीबन आ सकता है। सेम लॉजिक ऊपर की तरफ है। अगर मार्केट ऊपर के रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं करता है, से फॉर एग्जांपल खुलते ही मार्केट ऊपर चला गया 43,914 या 44,000 के आसपास और ऊपर रेजिस्टेंस लेके अगर ऊपर नहीं जाता है तो वापस मार्केट 43,685 के करीब वापस आ सकता है। ये था सिनेरियो वन जो फ्लैट ओपनिंग का है। मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग देता है तो हमें क्या करना चाहिए? तो बेसिकली अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो डिपेंड करता है कहीं कहाँ पे ओपन हो रहा है। अगर कैंडल 43,900 के ऊपर की तरफ अगर कहाँ पे खुल रहा है तो आपको वेट करना है किसी भी ये लेवल का 44,000, 44,085 या 44,152 का, यहाँ से आपको एक शॉर्ट सेल का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है Bank nifty में। अगर कैंडल्स ऊपर की तरफ जाते जा रही है तो मेरे हिसाब से आपको Trade नहीं करना चाहिए लॉन्ग में, क्योंकि ऊपर हमारे पास रेजिस्टेंसेस तो है बट कितना मार्केट ऊपर जाएगा, क्योंकि फिफ्टी फोर्टी फोर वन फिफ्टी टू के करीब निफ, Bank nifty का प्रीवियस ईयर का हाई भी है, तो उसके ऊपर मार्केट के लिए खुला मैदान है। तो बेसिकली आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपका लगाना है वहाँ पे, उस हिसाब से आपको Trade करना है लॉन्ग साइड में। नीचे की तरफ आपको ये ध्यान रखना है, फर्स्ट लेवल गैप डाउन होते ही अगर मार्केट गैप डाउन होता है तो वेट करना है कोई भी एक सपोर्ट का, 158 हो या चाहे 296 हो या 441 हो। अगर ये कोई लेवल्स को मार्केट सपोर्ट ले रहा है अच्छा खासा तो आपको वहाँ पे सेल के लिए नहीं बैठना है, आपको वेट करना है अपॉर्चुनिटी का और आपको कॉल की अपॉर्चुनिटी देखनी है जो कि आपको वापस 561 की तरफ लेके आएगा। अगर मार्केट 158 को भी तोड़ देता है तभी आप 43,000 या एट फोर्टी टू एट ज़ीरो one के टारगेट्स के लिए बैठ सकते हैं। बट मेरे हिसाब से अगर आपको क्लियर सेल कॉल तभी मिलेगा जब मार्केट 43,400 के नीचे जाएगा, बट आपके फिर टारगेट्स बहुत ही छोटे हो जाएंगे। जैसे कि फर्स्ट टारगेट आपका 296 हो जाएगा, फिर सेकंड 158 और थर्ड 42,801 और उसके बीच में 43 एक साइकोलॉजिकल फिगर हर्डल बन सकता है नीचे जाने के लिए। तो गैप डाउन का सिनेरियो, गैप अप का सिनेरियो और फ्लैट ओपनिंग Bank nifty में हमने डिस्कस कर लिया है। अभी देखते हैं Nifty में कल के दिन हमें किस तरह से trade setup को आइडेंटिफाई करना है और कौन से लेवल्स हमें माइंड में रखने हैं कल के दिन ट्रेडिंग के लिए। तो Nifty में देखिए कल के दिन कौन से लेवल अपना नो ट्रेडिंग जोन रहेगा। तो कल के दिन मार्केट में 18,300 और 18,270 ये दो लेवल 18300 और 18270, ये लेवल जो है इसके बीच में हमारा नो ट्रेडिंग जोन है। तो आपको क्या करना है कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो आपको वेट करना है 18340 का। 18340 जैसे ही ब्रेक करता है ऑन the upper side, आपको फर्स्ट टारगेट अराउंड 18370, 18418, 18457 के टारगेट्स मिल सकते हैं और ऊपर की तरफ आपको और भी टारगेट्स Nifty में देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि 530 आ गया और 636 भी आ सकता है मार्केट में। बट मैं इस लेवल पे एग्जिट कर दूंगा ऊपर की तरफ जो है अराउंड 18500 का, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि अगर मार्केट ने एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस ले लिया 500 या 530 के आसपास, तो मार्केट आपको वापस 18300 की तरफ आते हुए देख सकती है अगर ये सारे लेवल्स ब्रीच होते हैं। बट मेरे लिए कल इम्पोर्टेंट लेवल ये रहेगा देखने के लिए 18418। अगर एटीन फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड एंड एटीन का लेवल ऊपर की तरफ यहाँ पे सस्टेन करता है तो और ऊपर जाने का हमें मौका मिल सकता है Nifty में फ्लैट ओपनिंग में। फ्लैट ओपनिंग में अगर आपको सेल साइड में आना च-, अ, आने का, अ, आपको मौका मिले, जैसे कि अगर कैंडल्स बेसिकली 257 के आसपास जाता है तो आपको वेट करना है 220 का। क्यों? उसका बहुत ही सिंपल रीज़न है, वो है आज का मार्केट। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे ये कैंडल्स ने यहाँ पे एक बाउंस बैक दिया है। तो मेरे हिसाब से अगर आपको Nifty में सेल साइड में कोई Trade अपॉर्चुनिटी देखनी है या ट्राई करनी है तो आपको वेट करना पड़ेगा 18,220 का। इस लेवल के नीचे ही आपको अच्छा खासा सेल साइड का Trade अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। फ्लैट ओपन होके अगर मार्केट नीचे आता है तो वेट कीजिएगा 18,220 का ब्रेक होने का, उसके बाद ही आपको एक लेवल का एक अच्छा खासा Trade मिल सकता है। आपके टारगेट्स हो सकते हैं 18,136, 18,120, 1888, 18062 और 1822 और 18,000 हमारा साइकोलॉजिकल फिगर Nifty में। अब गैप डाउन हो गया मार्केट तो हमें क्या करना है? अगर गैप डाउन हो गया तो बेसिकली देखना है कहाँ पे ओपन हो रहा है। 220 पे ओपन हो रहा है, 220 या 136 के बीच में ओपन हो रहा है, या फिर यहाँ पे कहाँ पे ओपन हो रहा है 18088 के आसपास, या फिर 62 के आसपास या 120 के आसपास। तो यहाँ पे ये सारे सपोर्ट्स है। तो अगर गैप डाउन हो रहा है तो आपको तुरंत ही सेल साइड में नहीं बैठना है। क्यों? क्योंकि यहाँ कहीं से भी एक कैंडल सपोर्ट लेके एक अपसाइड मूव दे सकता है। तो हमें क्या करना है, अगर गैप डाउन हुआ वेट करना है कौन से भी एक लेवल का जहाँ पे मार्केट एक सपोर्ट लेगी और वहाँ से हमें एक कॉल के पोजीशन में बैठ जाना है और टारगेट्स आपके रहेंगे, ये सारे रेजिस्टेंसेस है वो आपके टारगेट्स रहेंगे। तो अगर मार्केट से फॉर एग्जांपल यहाँ पे कहाँ पे ओपन होता है 136 के आसपास, वेट करना है, अच्छा सा सपोर्ट का ब्रेक नहीं करेगा सपोर्ट तो ऊपर की तरफ आपको वापस 220, 238 या 257 के आसपास कैंडल्स आते हुए नज़र आ जाएंगी। ये हो गया गैप डाउन सिनेरियो। अब गैप अप में हमें क्या करना है, गैप अप में हमें वेट करना है कि जब तक 340 का लेवल ब्रेक नहीं होता नीचे की तरफ, तभी हमें एक अपसाइड मूव देखने को मिलेगा। ये फर्स्ट कंडीशन। सेकंड कंडीशन 18418, अगर इसके ऊपर कैंडल्स रेजिस्ट करता है गैप अप ओपने के बाद भी, उसके बाद ही हमें एक अप मूव मिलेगा, बट छोटे टारगेट्स रहेंगे 457 के, 500 के, 530 के और 636 के। ये गैप अप सिनेरियो हो गया। तो Nifty में भी हमने तीन सिनेरियो डिस्कस कर लिए हैं, फ्लैट ओपनिंग, गैप अप और गैप डाउन। Bank nifty में भी हमने तीनों सिनेरियो डिस्कस कर चुके हैं। तो आप प्लीज़ ये लेवल्स को मार्क कर लीजिएगा, क्योंकि ये लेवल्स आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट के रूप में काम आ सकते हैं। जैसे आज ही मार्केट में मैंने आपको कहा था कहीं से भी ये लेवल से मार्केट रिवर्स ले सकता है, अगर इस लेवल्स का सपोर्ट नहीं लेगा तो मार्केट नीचे जाएगा और अगर सपोर्ट लेगा तो ऊपर चला जाएगा। और Bank nifty में भी करीबन यही हाल हुआ है कि मैंने आपको कहा था नीचे 561, 441 या 296 कहाँ पे भी मार्केट एक सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जा सकता है और सेम चीज़ हुआ। तो ये सारे Bank nifty में भी आप लेवल्स ध्यान में रखिएगा और उस हिसाब से Trade कीजिएगा, अपना टारगेट्स वहाँ पे रखिएगा और Trade एग्जिट कीजिएगा, क्योंकि वहाँ से अगर आपकी कैंडल रिवर्स हो गई, आपका Trade में जितना profit रहेगा वो वापस ज़ीरो हो जाएगा। क्लियर है? तो हमने सारे सिनेरियोज डिस्कस कर लिए हैं एंड होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। तब तक के लिए गुड बाय और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.